यदि आप भी रेलवे रिक्रूटमेंट सेल जयपुर के अंतर्गत फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं मोबाइल के द्वारा, तो आप इस वीडियो को बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा। लेकिन मैं आपको बता देता हूं, उससे पहले आप इस वैकेंसी के बारे में पूरी जानकारी देख लीजिएगा, तभी आप फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। बिल्कुल आपको मोबाइल के द्वारा अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस बताएंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूँ, आप चले जाइएगा मेरे यहाँ पर टेलीग्राम ग्रुप में। टेलीग्राम ग्रुप में जाएंगे तो यहाँ पर रेलवे की तरफ से अभी जो फॉर्म भरा जा रहा है, तीन वैकेंसी का फॉर्म भरा जा रहा है, तीनों का यहाँ पर नोटिफिकेशन आपको क्रम वाइज यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जो भी आप डाउनलोड करके देखना चाहते हैं, यहाँ से आप क्लिक करके देख लीजिएगा। अब यहाँ पर जयपुर के अंतर्गत हम फॉर्म को फिलअप करने वाले हैं, तो यहाँ पर जो जयपुर के अंतर्गत निकाली गई थी, इसमें आपको 2026 यहाँ पर करीब पोस्ट खाली देखने को मिल रहा था। और यहाँ पर जो इसका नोटिफिकेशन जारी किया गया था 30/12/2022 को नोटिफिकेशन जारी किया गया था। और इसका फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ है 10/1/2023 से, जो कि आज की डेट है 11/1/2023, जिसके अंतर्गत मैं आपको बता रहा हूँ कैसे मोबाइल के द्वारा आप फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। टोटल वैकेंसी आप यहाँ पर देखिए, मैं यहाँ पर जो यहाँ पर कवर कर रहा हूँ गोले के अंतर्गत, इसमें आप देखिए आपको देखने को मिल जाएगा 2000 यहाँ पर 26 सीट है, जिसमें यहाँ पर आईटीआई छात्रों के लिए कुछ फीस की भी यहाँ पर बात की गई। बाकी यहाँ पर ट्रेड तो बहुत सारे दिए गए, ऐसा कोई ट्रेड नहीं जो इसमें नहीं है, तो ट्रेड के यहाँ पर आप चिंता ना कीजिए। बाकी यहाँ पर बात करें फॉर्म भरते समय आपको क्या-क्या जरूरी चीज़ें इसमें आपको करना पड़ेगा, नहीं तो आप फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगे। तो देखिए नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर how to apply, मैंने कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, तो इसमें सबसे पहले इन्होंने ये बताया कि जो आपका स्कैन होगा, फोटो जो स्कैन होगा उसका जो साइज होगा वो कंफर्म आपका 20 से 70 केबी तक ही लिया जाएगा। दूसरी बात, जब आप इसमें सिग्नेचर अपलोड करेंगे तो इसका भी साइज इन्होंने जो रखा है वो 20 से यहाँ पर 30 केबी तक ही रखा है। आप यहाँ पर देखिए जो मैं यहाँ पर कवर कर रहा हूँ उसमें आप देख सकते हैं 20 से 30 केबी ही रखा गया, इससे ज़्यादा यहाँ पर नहीं रखा गया। और इसमें आपका फीस भी लगने वाला है। तो देखिए जो छात्र एस सी एस टी के अंतर्गत आते हैं उनके लिए यहाँ तो आप कोई भी यहाँ पर चार्ज नहीं रखा गया है, लेकिन जो छात्र जनरल और ओबीसी के अंतर्गत आते हैं उनको यहाँ पर सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा, जो कि इसमें साफ तौर पे लिखा गया है। तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा, जो छात्र जनरल और ओबीसी के अंतर्गत आ रहे हैं उनका जो यहाँ पर फीस चार्ज रखा गया उसको देना पड़ेगा। तो चलिए फॉर्म भरने की पूरी प्रक्रिया आपको बताते हैं स्टेप बाय स्टेप, तो वीडियो को आप बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस वेबसाइट पे आ जाना है और इस वेबसाइट का लिंक मैं दे दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आने के बाद आपको सबसे पहले क्या करना है, देखिए यहाँ से भी आप इसके बारे में पूरी जानकारी देख सकते हैं, जो कि यहाँ पर एप्लीकेशन जो डेट रखा गया ये बताया गया है। और जहाँ जब से यह फॉर्म फिलअप हुआ है इससे यहाँ पर बताया जा रहा है कि इस डेट से फॉर्म फिलअप हो रहा है और इसका जो अंतिम तिथि रखा गया ये भी यहाँ पर इन्होंने बता रखा है, जो कि दस दो दो हज़ार तेईस तक ही आपका फॉर्म भरा जाएगा, फरवरी मंथ तक आपका फॉर्म भरा जाएगा। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको यहाँ पर एक न्यू रजिस्ट्रेशन का लिंक दिख रहा है जहाँ पर मैं एरो कर रहा हूँ, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है।
क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरह का नया ऑप्शन यहाँ पर ओपन हो जाएगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं, आप डेस्कटॉप में नहीं किए हैं तो डेस्कटॉप में कर लीजिएगा, क्योंकि डेस्कटॉप में जो होता है अच्छा रहता है। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर एक डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना। इससे क्या होता है, जो आपकी वेबसाइट है काफ़ी अच्छी काम करती है और कभी-कभी ये ऑटोमेटिक जो रिफ्रेश होने वाली जो प्रॉब्लम होती है वो ख़त्म हो जाती है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर आने के बाद सिंपल आप जैसे साधारण फॉर्म को फिलअप करते हैं वैसे ही आपको यहाँ पर नाम पूछा गया है, जो कि यहाँ पर जो भी छात्र का आप अप्लाई करें या अपना अप्लाई करें, यहाँ पर अपना नाम लिखना है। इसके बाद यहाँ पर फादर नाम, यहाँ पर आपको मदर नाम और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है जेंडर, जो भी आपका जेंडर है, जैसे कि यहाँ पर आप क्लिक करके दिखा देते हैं तो यहाँ पर मेल फीमेल ट्रांजिस्टर रखा गया, तो जो भी आप यहाँ पर मेल होंगे तो मेल कीजिएगा, फीमेल होंगे तो फीमेल कीजिएगा। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर चूज करने के लिए कह रहा है। उसके बाद यहाँ पर अपना एज लिखिएगा, कितने आपका वर्ष हो गया है। आप यहाँ पर जन्मतिथि लिखेंगे, ऑटोमेटिक यहाँ पर अपना ले लेगा। इसके बाद यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा, तो जो भी आपका कैटेगरी होगा एससी के अंतर्गत आ रहे हैं या एसटी के या ओबीसी या जनरल के अंतर्गत, तो अपना यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर डिसेबिलिटी के स्टेटस के बारे में पूछ रहा है, तो इसमें आप जब क्लिक करेंगे तो इसमें आपसे यस नो पूछा जाएगा। तो यदि आप इसके अंतर्गत आते हैं तो यस कीजिएगा, नहीं तो आप नो कीजिएगा। तो सिंपली हम यहाँ पर नो कर देते हैं। इसके बाद बहुत सारे छात्र जो होते हैं एक्स सर्विस मैन के अंतर्गत आते हैं, तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें भी यस या नो पूछेगा। यस आप करेंगे तो इसके बारे में पूरी जानकारी आपको फिल करनी पड़ेगी, तो आप सिंपल इसको नो पे क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है ईमेल आईडी, आपका जो ईमेल आईडी है, ध्यान रखिएगा ईमेल आईडी आपको वही फिल करनी है जो आपके मोबाइल में इस समय हो, ठीक है, क्योंकि इस पे आपका जो एक मैसेज जाएगा जो कि यहाँ पर वेरीफाई करने के लिए, तो ईमेल आईडी आप बिल्कुल सही डालिएगा। मोबाइल नंबर भी आपका सही होना चाहिए, मोबाइल नंबर यहाँ पर नीचे वाला बॉक्स में आपको फिल करना। नीचे आप आ जाएंगे साथियों तो यहाँ पर आपको जो कि बोर्ड, आप किस बोर्ड से दसवीं पास किए, तो देखिए यहाँ पर हम यूपी के रहने वाले हैं, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यूपी बोर्ड से हमने किया है तो आपको सिंपल यहाँ पर यूपी बोर्ड ढूंढना है, या आप जिस बोर्ड से यहाँ पर दसवीं पास किए उस बोर्ड को आपको ढूंढना है। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर बहुत सारे बोर्ड का नाम दिया गया, तो जिस बोर्ड से आपने हाई स्कूल पास किया है या दसवीं, आप समझ लीजिए इस तरह दसवीं पास किया है, सिंपली आपको कवर कर देना। तो मेरा यहाँ पर मिल गया यूपी बोर्ड, तो हम सिंपली क्या करेंगे, यूपी बोर्ड पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर दसवीं पासिंग जो आपका है वो यहाँ पर किस ईयर आपने पास किया वो आपको लिखना है। ईयर मतलब यहाँ पर सन, आप किस सन में पास किए हैं। इसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है कि जो आपका दसवीं में रोल नंबर था वो रोल नंबर क्या था, ये आपको इसमें खाने में आपको रोल नंबर फिल करना है। अब यहाँ पर नीचे देख लीजिए सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी, देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, एक यहाँ पर आपको जो है क्रिएट करना पड़ेगा पासवर्ड। पासवर्ड जो आपका होना चाहिए, मान लीजिए मेरा नाम सत्येंद्र है तो आप यहाँ पर सत्येंद्र एक दो तीन या सत्येंद्र आप चार पाँच छः ऐसे लिख कर और लास्ट में एट यहाँ पर लगा दीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह क्या होगा, एक आपका स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बन जाएगा। तो इस तरह आपका यहाँ पर एक्सेप्ट भी करेगा, इसको ध्यान रखिएगा। और जो पासवर्ड आप इसमें फिल करें वही पासवर्ड आपको नीचे कन्फर्म पासवर्ड में फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर सिक्योरिटी कोड कहा जा रहा है, तो सिक्योरिटी कोड आप यहाँ पर देखिए जो आपको यहाँ पर दिया गया आपका अलग होगा, सबका अलग होगा। तो यहीं पर वाला जो आपका सिक्योरिटी कोड होगा इसमें फिल करना है। और फिल करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, रजिस्टर वाले आइकन पे क्लिक करना। देखिए मैं आपको बता देता हूँ, ये मैं जानकारी जो आपको दे रहा हूँ मोबाइल के द्वारा दे रहा हूँ, तो यहाँ पर बताते हुए मैं सभी प्रक्रिया यहाँ पर फिल करता नहीं चल रहा हूँ, तो इसलिए थोड़ी सी आपको समय लग सकती है, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। और यहाँ पर लैपटॉप नहीं है इसलिए यहाँ पर जो व्यवस्था है वो नहीं हो पा रही, जिसके कारण मैं आपको मोबाइल के द्वारा बता रहा हूँ। तो आप सभी लोग यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। तो इसको आप फिलअप कर लीजिए, उसके बाद अगला स्टेप आपको बताता हूँ क्या करना है। जैसे आप रजिस्टर आइकन पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया बॉक्स ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह का, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सेलेक्ट लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने दो ऑप्शन नजर आएगा। इसमें कहा जा रहा है आप चाहे तो ईमेल आईडी और पासवर्ड के माध्यम से आप अपना जो प्रोफाइल जो अभी कंप्लीट किए उसको ओपन कर सकते हैं, या आप चाहें तो आप ईमेल आईडी और डेट ऑफ बर्थ फिल करके भी ओपन कर सकते हैं। तो जो आप चाहें जिस तरह से आप ओपन करना चाहें कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, ईमेल आईडी और पासवर्ड के द्वारा ओपन करेंगे। तो सिंपली हम ईमेल आईडी और पासवर्ड पे क्लिक कर देते हैं। अब आपको करना है क्या, जो अभी आपने फॉर्म फिलअप किया उसमें जो ईमेल आईडी आपने उपयोग किया, सिंपली आपको यहाँ पर वो ईमेल आईडी यहाँ पर आपको लिखना है। इसके बाद पासवर्ड जो क्रिएट किया आपने वो पासवर्ड लिखना है। और यहाँ पर जो आपको सिक्योरिटी कोड के अंतर्गत PRVCC दिख रहा है, आप में अलग दिखेगा, सब में अलग दिखेगा। तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है इसी को आपको क्या करना है, इसमें फिल करना है। और फिल करने के बाद आपको सिंपली लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करना है। चलिए मैं फिल करके अगला स्टेप आपको बताता हूँ आगे क्या करना पड़ेगा। जैसे ही आप अपना ईमेल आईडी और लॉगिन पासवर्ड यहाँ पर फिलअप करके ओपन करेंगे, आपके सामने आपका पर्सनल डिटेल्स कुछ इस तरह से शो करेगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। मिलाते हुए आपको नीचे आना है और यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर के नीचे आपको देखने को मिलेगा सेलेक्ट गवर्नमेंट आइडेंटिटी। तो इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन शो करेगा, जैसे कि आधार कार्ड हो गया, इसके बाद यहाँ पर आधार कार्ड इनरोलमेंट नंबर हो गया, या यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस है आपके पास, या पैन कार्ड है। तो जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पर वोटर आईडी का भी ऑप्शन दिया गया है। तो हम क्या करेंगे, सिंपली आधार कार्ड यहाँ पर कर लेंगे। तो जब आधार कार्ड आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर 12 डिजिट का जो इसमें नंबर होता है वो यहाँ पर फिलअप करने के लिए कहा जाएगा। तो अपना आधार कार्ड का यहाँ पर जो डिजिट नंबर है वो फिल कर लीजिएगा। इसके बाद अब यहाँ पर देखिए जिस बोर्ड से आपने 10वीं पास कंप्लीट किया है उसको यहाँ पर कहा जाएगा कि आप उसका जो इंस्टीट्यूट का नाम है, जिस कॉलेज से आपने पढ़ाई किया है उसको यहाँ पर लिखना है। पासिंग ईयर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर मार्कशीट का रोल नंबर भी देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर मैक्सिमम मार्क आपने कितना कंप्लीट किया है वो यहाँ पर दिखाया जाएगा। ऑब्जर्वेशन मार्क कितना है वो आपको यहाँ पर फिल करना है। कितना परसेंटेज हो रहा है इसमें आपको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं। जैसे आप यहाँ पर फिल करेंगे ऑटोमेटिक यहाँ पर शो आपका करने लगेगा। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर आपको कहा जाएगा कि आप किस यूनिट में फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं। देखिए आप किस यूनिट में अब फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं, तो जब आप इस पे देखिए यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर मैं जो है आपको दिखा रहा हूँ गोले के माध्यम से, इस पे आप क्लिक करेंगे तो इसमें मैंने आपको बताया था जब वैकेंसी के बारे में जानकारी दिया था तो उसमें मैंने आपको बताया था इसमें कई के डिवीजन के अंतर्गत वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो इसमें बहुत सारे डिवीजन है, जिस डिवीजन में आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं आप इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो हम यहाँ पर अजमेर वाला डिवीजन सेलेक्ट कर लेते हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आप नीचे आएंगे साथियों तो देखिए सेलेक्ट आईटीआई ट्रेड, तो आप इस पे जब क्लिक करेंगे तो जो भी आपका आईटीआई का ट्रेड है यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देखिए तो इसमें आपको देखने को मिल रहा है कौन कौन से ट्रेड, कारपेंटर है, यहाँ पर आपको देखने को डीजल मैकेनिक है, इलेक्ट्रिकल है, यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिकल बहुत सारे ट्रेड देखने को मिल जाए। लेकिन हमको भरना है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से, जो कि इलेक्ट्रीशियन इसमें नहीं दिया गया। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर डिवीजन वाले ऑप्शन में आकर, जो कि मैंने अभी आपको बताया था, इसमें यहाँ पर हम दूसरा चूज कर लेंगे। दो नंबर यहाँ पर चूज कर लेते हैं। तो दो नंबर पे आप चूज करेंगे तो अब देखिए अब आपको इलेक्ट्रीशियन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आप क्या कीजिएगा, इलेक्ट्रीशियन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। जिस ट्रेड से आप आईटीआई करें वो ट्रेड यहाँ पर चूज कर लीजिएगा। ऐसा नहीं कि मैं जो यहाँ पर ट्रेड चूज कर रहा हूँ आप भी चूज कीजिएगा, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। इसके बाद आपको इलेक्ट्रीशियन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे अब यहाँ पर पूछा जा रहा है यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर ट्रेड, तो आप किस यहाँ पर ट्रेड के लिए करें, तो अभी हमने इलेक्ट्रीशियन चूज किया तो इसमें भी आपका वही ट्रेड शो करेगा, तो हम इलेक्ट्रीशियन इसमें भी सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आईटीआई आपने किस वर्ष पास किया, जिस वर्ष आपने पास किया वो पासिंग ईयर आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद जो आपका सर्टिफिकेट है वो एनसीवीटी का है तो एनसीवीटी का यहाँ पर आप उसका नंबर लिखेंगे, एससीवीटी का है तो एससीवीटी का आप इसको नंबर लिखेंगे। ध्यान रखिएगा इसमें रजिस्ट्रेशन नंबर आपको लिखना होता है। नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर डेट आप सर्टिफिकेट इशूइंग यहाँ पर कह रहा है, मतलब कि जिस डेट से आपका जो सर्टिफिकेट इशू हुआ है उसको यहाँ पर उस डेट को लिखना है, या आप इसको छोड़ देंगे कोई दिक्कत नहीं है। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर मैक्सिमम मार्क आपने का यहाँ पर कितना था, आपने कितना यहाँ पर प्राप्त किया, ये दोनों चीज़ आपको क्रम वाइज यहाँ पर फिल करना है। बाकी जब इसमें आप फिल करेंगे तो परसेंटेज जो है आपका यहाँ पर ऑटोमेटिक शो हो जाएगा। और देखिए फॉर्म भरते समय आपको कोई भी यहाँ पर समस्या होती है, कोई भी आपको जानकारी यहाँ पर सही नहीं लगती तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी। इसके बाद आपने आईटीआई किस इंस्टीट्यूट में से यहाँ पर किया, वो आपको इंस्टीट्यूट का यहाँ पर क्या करना है साथियों, नाम लिखना है। इसके बाद यहाँ पर परसेंटेज आपका कितना हुआ, ये परसेंटेज आपका ऑटोमेटिक यहाँ पर शो करने लगेगा, आपको यहाँ पर शो कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए यहाँ पर ये जो परसेंटेज है आपको ऐसे यहाँ पर शो करा है, देखिए ए प्लस बी अपान टू, मतलब कि आपने दसवीं में जो आपका यहाँ पर आईटीआई मार्क था और प्लस जो आपका आईटीआई में जो आपका मार्क था, ये दोनों काउंट करके क्या कर दिया जाएगा, दो से भाग दे दिया जाएगा और जितना यहाँ पर आपका परसेंटेज होता है ये आपका यहाँ पर शो करने लगेगा। तो बिल्कुल आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर हाउस नंबर कह रहा है, विलेज नंबर कह रहा है, सिटी कह रहा है, स्टेट पूछा जा रहा है। इसके बाद यहाँ पर सेलेक्ट डिस्ट्रिक्ट कहा जा रहा है, आप किस जिले के रहने वाले हैं वो सेलेक्ट कीजिएगा। पिन कोड यहाँ पर कहा जा रहा है, पिन कोड सेलेक्ट कीजिएगा। इतना सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, देखिए आप जो यहाँ पर आप इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं उस समय आप जिस समय आप फॉर्म को फिलअप करें आप वहाँ के निवासी है या वहाँ पे आप हमेशा रहते हैं तो क्या कीजिएगा, यहाँ पर सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो आप इस पे सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो जो आपने यहाँ पर लिखा हुआ है सेम आपको नीचे लिखा हुआ नजर आ जाएगा। तो बिल्कुल आपको ऐसा कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, फोटो यहाँ पर अपलोड करना है। फोटो का साइज मैंने आपको बताया था सत्तर, बीस से आपका सत्तर के बी तक होना चाहिए और ये आपका जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, मैंने आपको बताया था। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर सिग्नेचर भी अपलोड करने के लिए कहा जाएगा, जो कि ये आपका बीस से तीस के बी तक होना चाहिए। ये इतना चूज करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे आप आ जाएंगे तो सारी चीज़ें आपने जो सही किया उसको सही आपने किया है और यहाँ पर आपको देखने को मिलता है डिक्लेरेशन। आपको सिंपल यहाँ पर टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम फिलअप कर लेते हैं। थोड़ी सी यहाँ पर समस्या होती है मोबाइल के द्वारा फॉर्म भरने में, लैपटॉप होता तो अच्छी तरह से यहाँ पर आपको फटाफट बताते चलते हैं। तो यहाँ पर मैं पूरा प्रोसेस कर लेता हूँ, उसके बाद अगला स्टेप आपको बताता हूँ। जितने भी छात्र फॉर्म को फिलअप कर रहे थे उनका यहाँ पर फिलअप नहीं हो रहा था। कारण यह है कि आपका क्रोम में जो एड्रेस वाला ऑप्शन था उसमें फिलअप नहीं हो रहा था। तो आपको क्या करना है, एक नए एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कीजिए, आपको प्ले स्टोर से जाना है, वहाँ पर सर्च करना है और सर्च करके इंस्टॉल करके सारे कंडीशन को ओके कर देना है। और आपको यहाँ पर एक आइकन दिखेगा, थ्री डॉट पे क्लिक करके नीचे आप आइएगा और यहाँ पर जो आपको रिक्वेस्ट डेस्कटॉप साइट दिख रहा है इस पर क्लिक करके आप इसको यहाँ पर जो आइकन है इसको आप ओपन कर दीजिएगा। अब इसका जो आप फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे बिल्कुल आसानी से पूरा आपका एड्रेस फिलअप हो जाएगा। आप सही तरह से फिलअप करके और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा सेव एंड कंटिन्यू पर, इस पर आप क्लिक करेंगे। तो आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, आपके सामने यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो भी आपने चीज़ फिल किया है वो सब कुछ यहाँ पर आप मिला लीजिएगा। और मिलाने के बाद आपको क्या करना है, सबसे यहाँ पर नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर एक सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा होगा। इससे पहले आप यहाँ पर एक टिक वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर टिक कर लीजिएगा और सिंपली आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए आपको दो ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर ये आपको देखने को मिल रहा है, आप इसको चाहे तो दोबारा देख सकते हैं और जो भी गलतियाँ सुधार सकते हैं। तो आपको इस पर क्लिक करना है यहाँ पर। और यदि आप इसको लॉक करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है साथियों, यहाँ पर आपको लॉक वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको क्या करना है, लॉक कर देना है। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर फॉर्म प्रिंट का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो ये आपका एक पीडीएफ के रूप में प्रिंट हो जाएगा। तो आप इसको प्रिंट कर लीजिएगा और पीडीएफ के रूप में सेव कर लीजिएगा। या आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं जो अभी आपने फॉर्म को फिलअप किया है, तो आपको करना क्या है, यहाँ पर दोबारा आपको टिक करना है डाउनलोड फॉर्म पे। और यहाँ पर देखिए गूगल ड्राइव के ऊपर आपको इंटरनल शेयर स्टोरेज का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर देखिए स्टार्ट डाउनलोडिंग शुरू हो चुका है।